नियोन लेंप एक टाइब का गैस डिस्चार्ज लेंप होता है जिसके ग्लास ट्यूब में लो प्रेशर नियोन गैस इन्वेलप्ट किया हुआ रहाता है नियोन लेंप को कोल्ड कैथोर्ड लेंप भी बोलते हैं नियोन लेंप में दो हाई रेजिस्टिव इलेक्ट्रोड ग्लास ट्यूब के अंदर इन्वेलप्ट किया हुआ रहाता है दोनों इलेक्ट्रोड के बीच का डिस्टेंस काफी हो स्मॉल होता है यहाँ पे लीड वायर है जिसका यूज इलेक्ट्रिकल कनेक्शन के लिए किया जाता है ग्लास ट्यूब के अंदर 95.5% लो प्रेसर नियोन गैस और 0.5% आरगन गैस फिल्ड रहाता है ट्यूब के अंदर प्रेजेंट गैस का जो प्रेसर है वो अबाउट 8 टोर रहता है जब बोथ इलेक्ट्रोड के एक्रोस AC और DC सप्लाई प्रोवाइड करते हैं तो इलेक्ट्रोड से करेंट फ्लो करती है सिंस इलेक्ट्रोड हाई रेजिस्टी माडेरियल का बना हुआ रहता है इसलिए वहाँ पर I2 आरलोस होता है और हीट प्रोड्यूस होता है आफ्टर थ्रिसोल्ड वोल्टेज वेल्यू दोनों इलेक्ट्रोड के बीच का जो मीडियम है वो आयोनाईज हो जाता है दू टू हाई टेमप्रेचर आड दोनों इलेक्ट्रोड के बीच में आर्क का फोरमेशन होता है और करेंट फ्लो करती है वहाँ पर थर्मल एनरजी के कारण neon gas ionized हो जाता है and neon lamp के थुरू light emit होता है generally neon lamp orange light produce करता है glass tube के उपर chemical powder का coating करके different color produce करा सकते है neon lamp का use different applications में करते है neon lamp का use as a visual indicators electronic equipments में किया जाता है इस lamp का use voltage tester में किया जाता है इसका use different detecting electronic equipments like microwave and millimeter wave detector में किया जाता है neon lamp का use electrical switchboard में किया जाता है तो इस तरह से कोई भी टोपिक को अगर आप easy way में समझना चाहते है तो चैनल को subscribe कर ले और bell icon को भी प्रेस कर ले ताकि वीडियोज आप तक पहुच सके कि अगर खाहते है प्रेस के अगर आप नाप एक तनी जाप एक kind आप एक पास में